नमस्कार दोस्तों, हमारे यूटुब चैनल में आप सभी का श्वागत है आज जानते हैं कार्तिक मास के महात्म कथा अध्याय दो भगवान स्रिक्रिष्न आगे बोले हे प्रिये, जब गुन्वती को रक्षस द्वारा अपने पती एवं पिता के मारे जाने का समचार मिला तो वह विलाप करने लगी हे नात, हे पिता, मुझको त्याग कर तुम कहां चले गए मैं अकेली इस्त्री तुम्हारे बिना अब क्या करूँ अब मेरे भोजन, वर्ष्ट्र, आदी की विवस्था कौन करेगा घर में प्रेम पुर्वक मेरा पालन पोशन कौन करेगा मैं कुछ भी नहीं कर सकती मुझ विद्वा की कौन रक्षा करेगा मैं कहां जाओं, मेरे पास तो अब कोई ठीकाना भी नहीं रहा इस प्रकार विलाप करते हुए गुनवती चक्कर खाकर धर्थी पर गिर पड़ी और बेहोश हो गई बहुत देर बाद जब होज आया तो वह पहले की ही भातिवर करुन विलाप करते हुए सोक सागर में डूप गई कुछ समय के पश्चात जब वह शंभली तो से ध्यान आया कि पिता और पती की मृत्यों के बाद मुझे उनकी क्रिया करनी चाहिए जिससे उनकी गती हो सके इसलिए उसने अपने घर का सारा सामान बेच दिया और उससे प्राप्त धन से उसने अपने पिता एवं पती का स्राध आधी कर्म किया ततपस्चात वह उसी नगर में रहते हुए आठो पहर भगवान विश्णों की भक्ती करने लगी उसने मृत्यू प्रयांत तक नियम पुर्वक सभी एकादसी का वरत और कार्तिक महीनी में उपवास वरत किये हे प्रिये एकादसी और कार्तिक वरत मुझे बहुत ही प्रिया है इनसे मुक्ती भग्ती पुत्र एवं शंपत्ती प्राप्त होती है कार्तिक मास में जब तूला रासी पर सुर्य आता है तब ब्रह्म हमुरत में उठकर अशनान करने ववरत वा उपवास करने वाले मनुश्य मुझे बहुत प्रिय हैं क्योंकि यदि उन्होंने पाप किये भी हो तो अशनान ववरत की प्रभाव से मोक्ष को प्राप्त हो जाते हैं कार्तिक में असनान जागरन दीपदान एवं तुलसी के पौधों की रक्षा करने वाले मनुश्य साक्षात भगवान विश्नों के समान हैं कार्तिक मास में मंदिर में जाडू लगाने वाले स्वस्तिक बनाने वाले तथा भगवान विश्नों की पूजा करने वाले जनम्मरन के चक्कर से छुटकारा पा जाते हैं। मैंने कृष्ण का आतार लिया तो मेरे गन भी मेरे साथ इस प्रिथवी पर आये जो इस समय यादव हैं। तुम्हारे पिता पुर्वजन में देव शर्मा थे तो इस समय सत्रा जीत हैं। पुर्वजन में चंद्रसर्मा जो तुम्हारा पती था वह डाकू है और हे देवी तुही वह गुनवती है। तार्तिक वरत के प्रभाव के कारण तुही मेरी अरधांगनी हुई है। पुर्वजन में तुमने मेरे मंदिर के द्वार पर तुलसी का पौधा लगाया था। इस समय वह तेरे महलों के आंगर में कलपवरिक्ष के रूप में विद्यमान है। उस जन में जो तुमने दीपदान किया था उसी कारण तुम्हारी देह इतनी सुन्दर है और तुम्हारे घर में शक्षात लक्षमी का वास है। चुकि तुमने पुर्वजन में अपने सभी वरतों का फलपती श्वरूफ विष्णू को अरपित किया था। उसी के प्रभाव से इस जन में तुम मेरी पतनी भी हुई। सत्यभामा भगवान स्री कृष्ण के मुक्से अपने पुर्वजन में के पुन्य का प्रभाव शुनकर बहुत प्रशन्न हुई। बोलिये जय स्री कृष्णा।